नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PLASTOTECH the world of plastics में। आज दोस्तों हम जानेंगे ड्राइव पैनल पे जो आपका सर्किट डायग्राम होता है, ELECTRICCIRCUIT डायग्राम को रीड करना बहुत ज़रूरी होता है। बहुत कंफ्यूज होते हैं हम ELECTRICCIRCUIT डायग्राम में किस तरीके से रीड करें, क्या-क्या चीज़ें होती, उसको हम आपको दोस्तों क्लियर करने वाले हैं। आसान तरीके से आपको समझा देंगे तो आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके साथ साथ हमारे कोर्स से जुड़ जाइएगा, कोर्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ पर आपको इस तरीके की बहुत सारी ढेरों सारी इंफॉर्मेशन सीखने को मिलेंगी। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे देखिए, सबसे पहले इस जगह पे आते हैं। यहाँ पे देखिए आप थ्री फेस की जो एसी सप्लाई है, अल्टरनेटिंग करंट की सप्लाई है, वो यहाँ पे देखिए डायरेक्ट जो आपकी सप्लाई, जिसको डायरेक्ट सप्लाई कहते हैं, 420 वोल्ट या 415 वोल्ट यहाँ पे मेंशन्ड है, तो 420 वोल्ट मोस्टली होता है, तो वो उसकी सप्लाई जो है वो यहाँ से दी जा रही है। यहाँ से आपके जो वायर निकाले गए हैं, जैसे R Y B N earthing, R का मतलब रेड वायर, वाई मतलब येलो वायर, बी मतलब blue wire, N for neutral और अर्थ, ये इतने वायर आपके वहाँ से निकाले गए। अर्थ, अर्थिंग का जो वायर है वो अर्थिंग बुश बार में आ गया सिंपल, और यहाँ पे देखेंगे जो न्यूट्रल का वायर है और आर वाई बी है, तो ये आर वाई बी जो वायर होते हैं सबसे पहले जाके एम सी सी बी में इनको कनेक्ट कर दिया जाता है। मेन सप्लाई से आके ये एम सी सी बी में कनेक्ट हो जाते हैं। ये जो आप देख रहे हैं ब्लैक कलर से सर्किट डायग्राम में दिया गया, जैसा कि आपको पता है हम सर्किट डायग्राम पढ़ रहे हैं तो उस हिसाब से हमको समझना होगा। तो ये चीज़ें जो हैं एम सी सी बी हैं, देखिए यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि थ्री एम सी सी बी यहाँ पे लगी हुई हैं। अब एम सी सी बी से वायर हमारा जब निकलेगा तो उसका कोड ध्यान दीजिए, पहले आर वाई बी था, अब हो गया R one Y one B one. अब R one Y one B one कहाँ जा रहा है, आर वन, इसको फॉलो करेंगे जब इस लाइन को तो आपको पता चल जाएगा R one Y one B one जो है वो एनर्जी मीटर पे गया। एनर्जी मीटर का क्या काम होता है? एनर्जी मीटर का दोस्तों काम होता है कि आपके एनर्जी को एक तरीके से मीटर करता है। जैसे आपके घर में बिजली बिल आता है तो इलेक्ट्रिक मीटर लगा होता है, उसी तरीके से एनर्जी मीटर होता है, ये बताता है कितना एनर्जी जो है कंज्यूम करेगी आपकी मशीन, जो है क्या-क्या फंक्शंस में क्या कंजम्पशन आ रहा है। तो यहाँ पे देखेंगे R one Y one B one जब एनर्जी मीटर पे गया और साथ साथ में उसके न्यूट्रल भी गया, तो अब एनर्जी मीटर से इसके वायर बाहर निकले। पहले इसको हमने कनेक्ट कर दिया एनर्जी मीटर पे, अब एनर्जी मीटर से इसके वायर हमने बाहर निकाले तो क्या लिख के आया, आ, इसके कोड सेम रहेंगे R one Y one B one और एन। अब आगे बढ़ते हैं, ये देखिए आप वायर जो है R one Y one B one N सीधा सीधे सीधे वायर गए, लेकिन यहाँ पे देखिए बीच में दो जॉइंट्स हैं, उसके बाद यहाँ पे इसको हम नीचे साइड उतार रहे हैं डायग्राम के हिसाब से। तो इसका मतलब हो रहा है कि इस वायर में और कनेक्शन दिए गए हैं। तो, तो आपका आर वन वाई वन देखिए यहाँ पे आ गया, आर वन वाई वन यहाँ पे भी है R one Y one B one और एन, और यहाँ पे देखिए आर वन वाई वन सिर्फ लिया गया। तो इस आर वन वाई वन से हम क्या करने वाले हैं, तो देखिए दो फेज हैं तो इनको हम लेके चलते हैं। आर वन वाई वन ये देखिए एम सी बी से कनेक्ट होंगे डायरेक्ट जाके, और एम सी बी, दो एम सी बी लगी हुई है यहाँ पे। एम सी बी से वायर जब निकला तो इसका कोड चेंज कर दिया गया, आ, इसके वायर का आर वन वाई वन को यहाँ पे देखिए लिखा है आर एट वाई एट, इसका हो गया R, R eight Y eight. R eight Y eight T R पे गया। टी आर दोस्तों क्या है, ये ट्रांसफार्मर बनाया गया आपका। ट्रांसफार्मर पे क्या काम होता है इस ट्रांसफार्मर का, ये आपके 420 वोल्ट को 220 वोल्ट में कन्वर्ट कर देगी ताकि आपके सारे फंक्शन इस चल सकें बिना किसी डैमेज से। तो यहाँ पे देखिए अब ट्रांसफार्मर से एक वायर निकला 201। अब ये 201 जो वायर है ये जो है आपका 220 वोल्ट का हो गया दोस्तों। पहले जो यहाँ पे आया wire R eight Y eight, ये, ये जो था ये आपका था 420 वोल्ट का, और यहाँ से जब ट्रांसफार्मर से आगे बढ़ा तो ये हो गया 220 वोल्ट का। अब इसके बाद यहाँ पे आइए, आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है पैनल की ट्यूबलाइट वगैरह हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आपको मिल जाएंगी। यहाँ पे भी देखिए कॉन्टेक्टर लगा हुआ है। और अब इसको समझाते हैं आपको क्या-क्या चीज़ें होंगी, किस तरीके से। जैसे आप यहाँ पे बटन दबाएंगे तो ये कनेक्शन हो जाएगा तो आपकी ट्यूबलाइट जल जाएगी, क्योंकि 420 वोल्ट पे ट्यूबलाइट आपकी ना जलती या कोई फंक्शन ना होते, इसलिए हमने ऐसा करना पड़ता वायरिंग में। आप वायर पे ध्यान दीजिए, क्योंकि हम वायर समझ रहे हैं, इस बात को ध्यान दीजिएगा। और उसके साथ साथ ये देखिए, जब, जब इस बटन को ऑन करेंगे तो यहाँ पे चाहें तो आप पैनल कूलिंग फैन का भी स्विच इसी से कनेक्शंस हम देते हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे देखिए ये 201 वोल्ट का जो था ये आपका जो है डायरेक्ट चला गया टीएम। टीएम क्या होता है दोस्तों, डिले टाइमर होता है। डिले टाइमर क्या करेगा, आसान भाषा में बताऊं तो पहले, सबसे पहले जब आपकी मशीन चालू होती तो ये टाइमर वर्क करता है। टाइमर जैसे डिले टाइमर 5 सेकंड 6 सेकंड का दे दे तो 5-6 सेकंड आपकी मशीन रुकती है, फिर इसकी सप्लाई जो है वो आपके कॉन्टेक्टर पे जाती है। तो कॉन्टेक्टर पे जाने के बाद ये आपका जो के एम लिखा है ये कॉन्टेक्टर है। कॉन्टेक्टर से सप्लाई आपकी आगे बढ़ी तो वापस ये जो R one Y one B one की जो स्ट्रेट लाइन आई हुई थी न्यूट्रल के साथ यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगी, तो आपका हो जाएगा R two Y two B two. तो अब आगे कॉन्टेक्टर के बाद जो आपकी कोडिंग बढ़ी, कॉन्टेक्टर जो वायर निकले उसका कोड हो गया दोस्तों क्या, R two Y two B two. अब इसी को फॉलो करते चलिए, आपका जो वायर है वो सीधा जा रहा है और साथ में न्यूट्रल, न्यूट्रल उसके बाद R two Y two B two का आप कनेक्शन देखेंगे एम सी बी पे। ये देखिए आप एक और जो है यहाँ पे एम सी बीज लगी हुई हैं, उसके साथ क्या है R two Y two B two है। अब एम सी बी से जब भी वायर ज़्यादातर निकलता है M C B M C C B, तो उसके कोड जो है उसको बदल दिए जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए R two Y two B two जो था आपका वो हो गया R three Y three B three. और उसके बाद फिर यहाँ पे देखिए लाइन चोक्ड है या लाइन चोक जो है उसके बाद फिर से कोड चेंज हो रहा है दोस्तों R four Y four B four, और उसके उसके बाद ये R four Y four B four आपका चला जाएगा सर्वो ड्राइव पे। सर्वो ड्राइव के बाद जो है आगे की सप्लाई जो होती मेन पैनल जो आपका मदरबोर्ड पैनल है वहाँ पे दी जाएगी। यह आपका ड्राइव पैनल था। और यहाँ पे एक चीज़ और बता देता हूँ आपको, ये अर्थिंग का जो कनेक्शन था वो अर्थिंग बुश बार पे चला जाता और यहाँ से हम अर्थिंग दे देते हैं। तो इस तरीके से हम समझेंगे, कोड्स को समझा जाता है कि कौन सा वायर किस जगह पे जा रहा है, कौन सी चीज़ें हैं। ये चीज़ें जब आप समझ जाओगे तो धीरे-धीरे आप सारी चीज़ें समझ जाओगे। उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे। ड्राइव पैनल का जो ये आपका सर्किट डायग्राम था, कुछ इसी प्रकार सर्किट डायग्राम्स हम सीखेंगे। Thank you and have a nice day.